Hello guys, welcome to my channel Ram technical help. So guys, इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आप अपने लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप के अंदर Windows 11 को इंस्टॉल करना चाहते हो और यहाँ पर आपका विंडोज़ आके स्टक हो जाता है Windows Update के टाइम पर, तो यहाँ पर आप इसको कैसे स्किप कर सकते हो, कैसे इसको रिमूव कर सकते हो, इस विंडो को हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानने वाले हैं ताकि जो आपका Windows 11 है वो प्रॉपर इंस्टॉल हो चुके, आप बाद में भी ये अपडेट इंस्टॉल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो गाइज आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। तो गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गाइज आपको करना क्या है, जो आपका लैपटॉप है या फिर आप डेस्कटॉप यूज कर रहे हैं, उधर से नेटवर्क को डिस्कनेक्ट कर दीजिए, यानी कि जो लैन केबल आपने लगा के रखा है आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर, उसको आपको जस्ट रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद आपको क्या करना है, जो आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप है जो यहाँ पर आके स्टक हो चुका है उसको आपको रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट कैसे करना है, तो आपको आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप के ऊपर पावर प्लग, जो पावर प्लग है वो मिलेगा, उसके ऊपर कुछ देर के लिए दबा के रखिए, उसको प्रेस करके रखिए बटन को। तो जैसे आप प्रेस करोगे तो क्या होगा, एकदम आपका सिस्टम शट डाउन हो जाएगा। और आपको क्या करना है, थोड़ी देर आप बाद एक दो सेकंड के बाद आपको आपका जो लैपटॉप है वापस से स्टार्ट कर देना है। स्टार्ट करते ही जो आपका स्क्रीन है ऐसा कुछ दिखने लग जाएगा आपको। देखिए जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट आ गया, इसको नेक्स्ट कर दीजिए सिलेक्ट करके। यहाँ पर भी आपको येस करना है, इसके बाद स्किप कर दीजिए, ठीक है, कीबोर्ड को स्किप कर देंगे हम लोग। यहाँ पर ये ऐसा विंडो आ जाएगा आपके सामने। तो गाइज आपको यहाँ पर करना क्या है, अगर आपका यहाँ पर ये विंडो आता है और आपको नेक्स्ट बटन हाईलाइट नहीं होता, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको दबाना है आपका जो कीबोर्ड है वहाँ से शिफ्ट और टेन, मतलब F ten, shift button press कीजिए साथ में और एफ टेन दोनों साथ प्रेस कीजिए तो कमांड यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, कमांड रन करना है। कमांड क्या रहेगा, start space M S dash C X H colon local, ठीक है, ओ एन एल वाई, और एंटर प्रेस कर देना है कीबोर्ड से। तो गाइस आपके सामने ये विंडो आ जाएगा। अभी आप यहाँ पर अपना यूजर नेम दे ली, दे सकते हैं जो भी आपको चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ पर दे देता हूँ राम, ओके, या फिर कोई भी आप अपना नेम दे सकते हैं जो आपको चाहिए। यहाँ पर आप पासवर्ड सेट कर लीजिए आपकी विंडो का। यहाँ पर आप कोई भी सिक्योरिटी कोड रख ली-, रख लीजिए, आपको याद रहना चाहिए वो सिक्योरिटी कोड। फिलहाल मैं कुछ भी दे देता हूँ, यहाँ पर वन दे देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर भी मैं वन देता हूँ, कोई भी ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लेना यहाँ पर, बट आपको याद रखना है वो। यहाँ पर भी मैं कुछ भी दे देता हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, ओनली नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका सिस्टम एक बार रिस्टार्ट हो जाएगा गाइस, और यहाँ पर getting thing ready to for you ऐसा कुछ विंडो आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। ऐसा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाएगा और जो आपका Windows 11 है वो इंस्टॉल हो जाएगा। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। वो विंडो यहाँ से स्किप कर दिया हम लोगों ने, अभी इसको एक्सेप्ट कर लीजिए। तो गाइज यहाँ पर आपका विंडोज हो गया 11 इंस्टॉल्ड आपके लैपटॉप के अंदर। अभी आप जो अपडेट हम लोगों ने वहाँ पर स्किप किए थे, अभी वो आप इंस्टॉल कर सकते हो नेटवर्क कनेक्ट करके। जो आपका इंटरनेट है आप वापस से प्लग इन कर लीजिए और आप Windows Update कर सकते हैं। अगर आपको Windows Update में प्रॉब्लम आ रहा है तो इसके लिए भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, ऐड करके रखा है अपने Youtube Channel के ऊपर, जाके चेक कर लीजिए। और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ वो उसका लिंक, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। ठीक है, thank you so much.